हादों का सबसे एहम हिस्सा नाकुन होते हैं अगर ठीक से खयाल ना रखा जाए तो आपके हाथ आपको शर्मिंदगी का कारिण दे सकते हैं ऐसे में अधिकतर महिलाओं के नाकुन पीले भी बढ़ जाते हैं लड़कियों को यह शिकायत होती है कि उनके नाकुन बढ़ने के स तूट जाते हैं और धुम्रपान और बदलते लाइफस्टाहिल की वजह से खराब हो जाते हैं इस तब से बचने के लिए आज हम आपको कुछ नए तरीके बताते हैं जिसकी मदद से आपने नाकुनों को तूटने से तो बचा ही सकते हैं साथ में नाकुनों का पीला पन भ इसका इस्तमाल करने के लिए एक बाउल मी नीबू का रस लें उसमें दस बंदा मिर तक नाकुन को डुबो कर रखें अब किसी टूथ ब्रश की मदद से नाकुनों को साफ करें ताकि पीला पन उतर सके इसके बाद गुन-गुने पाने से हाथ दोएं और मॉस्टराइजर दिर में दो बार ऐसा करने से नाकुन साफ हो जाएंगे अब बेकिंग सोड़ा का इस्तमाल भी कर सकते हैं इसके लिए एक चमच बेकिंग सोड़ा देड़ चमच ओले और एक चमच निम्बू का रस मिलाकर एक पेस्ट तयार कर ले अब एक टूथ ब्रश से इस पेस्ट को नाकुनों पर लगाएं और पांच मिट लगाने के बाद गुंगुने पाने से अपने हाथ धोले हपते में दू बार इसका उप्योग करने से पीले नाकुनों से छुटकारा मिल सकता है वहीं टी ट्री ओईल में कहीं सारे अंटिसेप्टिक गुन होते हैं जो इंफेक्शन में सेप के सिर्के को अच्छी तरह मिलाएं उसमें नाकुनों को 20 मिनिट तक डूबोकर रखें इसकी बाद नाकुनों को अच्छी तरह सुखा लें दिन में दो तिन बार ऐसा करने से पीले नाकुन ठीक हो जाएंगे